नमस्कार। आज के इस Q/A Session में हम YouTube में जो कमेंट्स आते हैं उनमें से रैंडमली तीन क्वेश्चंस लेंगे। तो सबसे पहले आज का हमारा जो क्वेश्चन है वो हम देखते हैं। ये रैंडमली सिलेक्ट किया हुआ है। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो नितिन के जी का है। तो नितिन के जी पूछते हैं कि साउथ ईस्ट में टॉयलेट सीट है और बार चार्ट में साउथ ईस्ट एक्सटेंडेड है, यानी well above highest balance line, तो पीली टेप और पीला बल्ब लगा दूं? ओके, ठीक है। तो इनका कहना यह है कि साउथ ईस्ट में ये टॉयलेट सीट है, करेक्ट? साउथ ईस्ट डायरेक्शन में टॉयलेट सीट है, जो फायर की डायरेक्शन है, कैश एंड लिक्विडिटी की डायरेक्शन है, है ना? इस डायरेक्शन में टॉयलेट है। और बार चार्ट में भी ये जो साउथ ईस्ट है ये अपर लाइन से भी ऊपर में है, ऐसा ही है? अच्छा, तो इनका कहना यह है कि क्या मैं यहाँ पे पीला टेप, ब्रास इसका इस्तेमाल करके इसे कट करूं और येलो बल्ब भी लगा दूं तो क्या ये बैलेंस हो जाएगा? देखिए, पीला टेप या ब्रास लगाएंगे तो ऑब्वियसली ये कट तो हो ही जाएगा, पर बल्ब लगाने से नहीं, बल्ब मत लगाइएगा। पीला टेप आप यूज कर सकते हैं कट करने के लिए। हाँ, इसमें बार चार्ट देखना बहुत जरूरी है। जब आपने इस टाइप के सवाल पूछे हैं, जनरली हम लोग रेड कलर सजेस्ट करते हैं, है ना, या रेड टेप से आप वहां पे कर दीजिए, है ना, ऐसे ही कहते हैं ना। बट जब आपने पूछा कि येलो, तो बार चार्ट हमें देखना बहुत जरूरी है, ये कितना बड़ा हुआ है। ओके, अब एग्जाम्पल के लिए हम इस बार चार्ट को देखते हैं। इस बार चार्ट में अगर हमने ब्रास यूज किया है कितने स्पेस पे, तो उतना एरिया इसमें और कम हो जाएगा। एक तो अभी टॉयलेट होने के कारण वहां पर प्रॉब्लम है ही, नो डाउट है, बट साउथ साउथ वेस्ट भी तो यहाँ पे बड़ा हुआ है ना। इसको आप देखिए, इस एग्जाम्पल में देखिए, तो यहाँ पे अगर हमने इसको यूज किया ना तो प्रॉब्लम आएगी। तो इस केस पे हम यहाँ पे येलो बल्ब लगा देंगे तो और प्रॉब्लम बढ़ जाएगी, करेक्ट? यहाँ पे येलो बल्ब तो बिल्कुल यूज मत कीजिएगा, वो टोटली नो है, ठीक है। आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पे टॉयलेट का जितना पोर्शन आपने ब्लॉक करना था ब्रास से आपने कर दिया, करेक्ट। इसके बाद बाहर आएंगे तो यहाँ पे आप रेड बल्ब यूज कर सकते हैं, वो भी कंडीशन देख के आपके बार चार्ट के ऊपर है। इसमें मैं, इसमें तो मैं रेड बल्ब भी नहीं कहूंगा कि रेड बल्ब यूज करो, बल्कि अगर यहाँ पे मुझे ट्रीटमेंट देना होगा तो मैं यहाँ पे पहले इसे कॉपर की स्ट्रिप से बैलेंस करने की कोशिश करूंगा। अगर हो जाता है तो वेल एंड गुड है, अगर नहीं होता then मैं ब्रास का स्ट्रिप लगा के उस एरिया को कट करूंगा। कितना पोर्शन क्या उस टॉयलेट के एरिया के बेस पे कितना पोर्शन माइनस होता है, तो क्या मेरे बार चार्ट पे उसका कितना असर दिखता है, क्या कोई चेंजेस और आती है, क्या कहीं मैंने इसको कम किया तो साउथ साउथ वेस्ट या और बाकी जगह और तो नहीं बढ़ रहे हैं, या क्या कहीं और डिसबैलेंस तो नहीं आ रही, वो चीज चेक करूंगा, then मैं उसके हिसाब से काम करूंगा। ऐसा ही नहीं कि साउथ ईस्ट में ये है तो मैंने ये कलर यूज कर दिया, अर्थ एलिमेंट यूज कर दिया तो ओके ठीक है बैलेंस हो गया, नहीं, वो कम भी करेगा ना तो उसको भी हमें देखना है, करेक्ट। ऐसे काम करेंगे तो आपको रिजल्ट बहुत अच्छे दिखेंगे, ठीक है। अब हमारे दूसरे सवाल पे आते हैं। तो दूसरा सवाल है मंजीत जी का। मंजीत जी पूछते हैं कि हमारा जो फ्रंट है वो थर्टी फीट है, ओके ठीक है, उसमें E five, E six, E seven, E eight, S one, S two व एस थ्री आता है। प्लीज राय देना कि हमें मेन गेट कहाँ लगाना चाहिए। ओके ठीक है मंजीत जी, देखिए ये बड़ा सिंपल है। अगर एस्ट्रोलॉजिकली हम नहीं जाते हैं तो आपके पास शुभ द्वार, शुभ द्वार के फॉर्म में अगर आप नौकरी करते हैं तो एस, एस टू आपका एक अच्छा द्वार आता है और एस थ्री तो है ही अच्छा द्वार। तो आपके पास ये दो द्वार एस टू एस थ्री, अगर आप नौकरी करते हैं तो एस टू एस थ्री आप ले सकते हैं। वैसे एस थ्री तो डन ही है, एस टू भी आप ले सकते हैं, पर अगर आपका खुद का व्यापार है तो मैं इसे एस टू को कैंसिल करवाऊंगा और सिर्फ एस थ्री का ही एंट्रेंस आपको कहूंगा ओके है, ठीक है। तो ये एस थ्री का एंट्रेंस आपके लिए ओके है। एस टू अगर नौकरी करते हैं तो ठीक है, अगर नहीं करते हैं तो इसे नहीं बनाना है। ओके, तीसरे सवाल पे आते हैं। तो तीसरा सवाल है नेहा भाटी जी का। तो नेहा जी पूछती हैं, साउथ वेस्ट में एंट्रेंस है, क्या करें, प्लीज बताएं। ओके नेहा जी देखिए, साउथ वेस्ट में दो एंट्रेंस आते हैं, एस एट और डब्ल्यू वन, दोनों ही नॉन ट्रीटेबल हैं, बहुत ही बुरे एंट्रेंसेस हैं। अनटिल एंड अनलेस आपका राहु बहुत अच्छा ना हो तब तक। वैसे ये एंट्रेंस बहुत ही कम लोगों को रेयर होते हैं जिनको बहुत अच्छे रिजल्ट देते हैं, बाकी किसी को नहीं देते हैं। जनरली ये एंट्रेंस बहुत ही खराब माने जाते हैं, ठीक है। तो ये नॉन ट्रीटेबल एंट्रेंस होते हैं। बेटर है कि अगर आपको यहाँ पे जगह मिलता है तो आपको डब्ल्यू थ्री और डब्ल्यू फोर या एस थ्री और एस फोर आप सिलेक्ट करें, ओके। और अगर यहाँ पे एंट्रेंस है और रेमेडी आप चाहते हैं, हालांकि मैंने अभी तक यूज किया हुआ है तो मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट नहीं दिखे, हाँ कुछ समय के लिए ट्रीट हो जाता है बट बहुत अच्छे रिजल्ट नहीं दिखे मुझे, वो फिर वापस हो जाता है। तो मैं इस एंट्रेंस के लिए कहूँगा कि आप क्या यूज करें। एस एट को ब्लॉक करने के लिए आप ब्लू कलर का या एल्युमिनियम का स्ट्रिप, एल्युमिनियम का स्ट्रिप और ब्लू कलर यूज कर सकते हैं। और डब्ल्यू वन को अगर आपको ब्लॉक करना है तो आयरन की स्ट्रिप, आयरन की स्ट्रिप से आप इसे ब्लॉक कर सकते हैं, ओके। चलिए, आज मैंने आप तीनों के सवालों के जवाब दिए हैं। आगे भी आप लोग इस तरह से क्वेश्चन पूछते रहेंगे, मैं कोशिश करूंगा कि आज गए क्वेश्चन का मैं कल आंसर दे दूं, है ना। ओके, आज के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।